यहाँ मैंने दो बीटरूट उठाए थे जिनको मैंने पील कर लिया, छील लिया। अब मैं इसको डाल दे रही हूँ मिक्सी के जार में, अच्छे से वॉश भी कर लिया था मैंने। और इसकी बनानी है पेस्ट और बहुत ही बढ़िया सी रेसिपी लाई हूँ। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर से देखिएगा। पसंद आए तो शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और आप कौन सी सिटी से मेरा वीडियो देख रहे हो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो बस इसको ब्लेंड कर दिया, थोड़ा सा पानी ज़रूर ऐड कर ले ताकि अच्छी सी ना पेस्ट बन जाए। अब मैं यहाँ पे बोल में उठा रही हूँ उड़द दाल, मूंग दाल वाला आटा, जो पापड़ का आटा होता है ना तो ये उड़द दाल, मूंग दाल दोनों मिक्स है, हाफ हाफ क्वांटिटी में है। इसमें डाल देंगे काली मिर्ची क्रश की हुई, बस दरदरी सी कूटी हुई काली मिर्ची आपको डालना है तो आप टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। मैंने लगभग एक चम्मच डाला है, जीरा भी एक छोटा चम्मच डाला है, अजवाइन आधे चम्मच से थोड़ा सा कम अजवाइन। तो ये सारी चीज़ें ना आपको फ्लेवर के हिसाब से अपने उठानी है। हींग वन फोर टीस्पून जितनी, और यहाँ मैं ऐड कर रही हूँ पापड़ खार, जो पापड़ में डाली जाती है, तो दो चम्मच छोटे वाले, टू टीस्पून पापड़ खार, एक छोटा चम्मच, लेकिन ज़्यादा भरा हुआ नहीं होना चाहिए। नमक मैंने इसमें डाला है, ये परफेक्ट मैं रेशो आपको नमक का बता रही हूँ, और पापड़ खार का दो कप आटे में ये लगता है इतना। मिक्स करने के बाद अच्छे से अब इसमें बीटरूट की जो पेस्ट हमने तैयार की थी ये थोड़ी थोड़ी करके ऐड कर लेंगे और आटा तैयार कर लेंगे। वैसे दो कप आटे में हाफ कप जितना पानी, हाफ कप और वन टेबल स्पून पानी डलता है गूंदते वक्त, क्योंकि टाइट आटा हमें चाहिए। अब मैंने ये पूरी पेस्ट डाल दी है। अब पानी देखेंगे जितना लगेगा, एक दो चम्मच ऊपर से हम फिर ऐड कर लेंगे और इसका टाइट डो रेडी करना है। जिस तरह नॉर्मल हम पापड़ का आटा लगाते वैसे ही इसका आटा भी हमें लगाना है। तो बहुत ही मस्त लगते हैं ये पापड़, आप इसको ट्राई ज़रूर से कीजिएगा। थोड़ा सा ऑयल लगा के लास्ट में इसकी मसाज कर देंगे और फिर हम इसको ढक के छोड़ देंगे एक घंटे के लिए। एक घंटा डो को रेस्ट करने देंगे, उसी के बाद आगे का प्रोसेस करेंगे। तो आगे का प्रोसेस बहुत ही स्पेशल है, मतलब वो ज़रूर आप कीजिएगा, उसी से पापड़ अच्छे बनते हैं। तो आज एक घंटे के बाद मैं इसको हाफ हाफ कर ले रही हूँ, दो हिस्से में डिवाइड कर लिया ताकि अच्छे से मैं इसको कूट सकूँ। तो हाफ पोर्शन उठाया, इसके ना आप दो मिनट कुटाई कर लीजिएगा अच्छी तरह से। और उसके बाद इसको इस तरह से आपको लचीला बनाना है, खींचे तो एकदम रबड़ की तरह ना खींचे, तो इस तरह से आपको दो से तीन मिनट इसकी खिंचाई करना है। तो ये जो प्रोसेस आपको मैंने बताया पापड़ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ये आप ज़रूर से कीजिएगा। जब तक ये अच्छे से देखिए इस तरह से ना हो जाए तब तक आपको इसको खींचना है। तो ये बढ़िया से खिंचाई हो चुकी है। खिंचाई करने के बाद आपको डो का रंग जो है ना लाइट दिखेगा, मतलब अच्छे से खिंचाई हो चुकी है। तो बस डो हमारा जो है बिल्कुल तैयार है ये वाला। अब इसकी ना लोइयाँ बना लेंगे। तो चकले पे मैंने इसको क्या किया, इस तरह से रोल करके रोल कर लिया और बस इसके पीसेस कट कर लेंगे। तो इवन आपको जितनी मतलब पापड़ की साइज़ चाहिए ना उस हिसाब से आप पीसेस कट कीजिएगा। मैं थोड़ी बड़े साइज़ ही बना रही हूँ पापड़ के।
तो बाकी लोइयाँ जो है ढक के रख देंगे ताकि सूखे ना, और एक लोई मैंने उठा ली और इसको बेल लेंगे। थोड़ा सा पहले ऑयल लगा ले और उसके बाद सूखा आटा, यही वाला जो पापड़ वाला आटा है ना, वही लगा के और इसको बेलना है। तो जितना पतला आप कर सकते हो पापड़ को, उतना पतला बेलिएगा। पतले पापड़ ही अच्छे लगते हैं। तो मैं इसको बढ़िया से बेल ले रही हूँ। तो सारे पापड़ मैं डन करती जाऊँगी और इसको ना आप चद्दर पे सुखाइएगा। चाहे तो आप धूप में सुखाओ या फिर पंखे की हवा में भी फटाफट से सूख जाते एक घंटे में पापड़ डन हो जाते हैं। और ये सूखने के बाद का मैं आपको दिखा रही हूँ, मैं तवे पे सेक रही हूँ। तवे पे, गैस पे सेक सकते हो, डायरेक्ट आप फ्राई भी कर सकते हो इसे। तवे वाला मुझे ज़्यादा पसंद आता है खाने में। तो आप ना जिस दिन आप बना रहे हो उसके नेक्स्ट डे पे आप इसको यूज़ कीजिएगा। बस एक घंटे में सूख जाएँगे, आधे घंटे के बाद आप पलटा लीजिएगा और फिर जैसे सूख जाए एक के ऊपर एक रख के आप इसको एयर टाइट डब्बे में भर के रखें या फिर पॉलीथीन में अच्छे से पैक करके रखें। ये बढ़िया से काफ़ी महीने तक चलेगा, बिल्कुल ख़राब नहीं होते पापड़। एक्चुअली पापड़ तो ख़राब नहीं होते। आप इनको बनाइएगा और वीडियो आज का कैसे लगा है कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर से कीजिएगा। ये डिफरेंट सी रेसिपी आपको कैसे लगी है ये भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मैंने तीनों तरीके आपको दिखा लिए, आपको कौन सा तरीका ज़्यादा पसंद है मुझे बताइएगा कमेंट करके। Thanks for watching. जय श्री गणेश, वाहेगुरु जी।